Hello everyone, I hope आप सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। आज हम लोग इस सीरीज़ का चौथा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर का है और टॉपिक है dishonest shopkeeper. तो ये क्वेश्चन काफ़ी ट्रिकी भी होता है, बट अगर अच्छी प्रैक्टिस हो तो इसको आराम से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन स्पेशली सी जी एल दो हज़ार बाईस के टीयर वन में ऑलरेडी आ गया है, मैंने एज it is डाला हुआ है। अच्छे लेवल का क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ पे वेट हर बार सौ ग्राम के हिसाब से होता था, बट यहाँ पे अट्ठाईस और छत्तीस दे रखा है। तो बहुत ही सिंपल है इसका फंडा। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको actual C P upon quantity is to S P upon quantity का रेशियो निकालना। ये रेशियो कैसे निकालेंगे, अगर यहाँ पे चारों वैल्यू एक्चुअल आएंगी, यानी कि अगर हम एज्यूम करें कि अट्ठाईस ग्राम का वो बेच रहा है, छत्तीस ग्राम का उसने ख़रीदा, कस्टमर को वो बोल रहा है कि मैं छत्तीस ग्राम दे रहा हूँ, बट वो दे रहा है एक्चुअल में अट्ठाईस ग्राम, तो हम मान सकते हैं कि छत्तीस ग्राम ने सौ रुपये में ख़रीदा, या यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट है तो इस वजह से हम मानेंगे, क्योंकि इसका फ्रैक्शन वन बाई एट होता है, तो एट्टी के टर्म्स में मानते हैं अस्सी रुपये का इसने छत्तीस ग्राम ख़रीदा था और ये ग्राहक को ये एक बटे आठ फ्रैक्शन के लॉस पे बेच बेच रहा है, यानी कि दस रुपये कम करके सत्तर रुपये में बेच रहा है। कस्टमर को लग रहा है कि सत्तर रुपये में उसे छत्तीस ग्राम मिल रहा है, बट एक्चुअल में उसे कितना क्वांटिटी मिल रहा है, अट्ठाईस ग्राम। यही एक्चुअल वैल्यूज़ हमें इस रेशियो में डालना है। सी पी हमारी कितनी हो गई, अस्सी रुपये। एक्चुअल क्वांटिटी कितनी खरीदी थी उसने, छत्तीस। एस पी कस्टमर के हिसाब से सत्तर रुपये में उसे कितना मिल रहा है, छत्तीस, बट एक्चुअल में उसे कितना मिल रहा है, अट्ठाईस ग्राम। बस ये सारी एक्चुअल वैल्यूज़ अगर हमने डाल दी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके, यहाँ से हम इसको इधर ले जाएंगे और इसको इधर ले जाएंगे, तो हमारा रेशियो क्या बन गया, एट इस टू। कभी भी dishonest shopkeeper का क्वेश्चन आए तो आपको इसी तरीके से रेशियो बनाना है और क्वेश्चन उतना ही सिंपल हो जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिकल थिंकिंग है। अब अगर एट इस टू नाइन है, ये रेशियो आता है हमारा C P is to S P का, यानी कि अगर आठ रुपये में उसकी खरीद है तो नौ रुपये में बेच रहा है, तो फ़ायदा एक रुपये का है, कॉस्ट प्राइस आठ है इंटू सौ, एक बटा आठ हमें पता है साढ़े बारह परसेंट होता है, तो साढ़े बारह परसेंट का उसे मुनाफा हो रहा है। तो dishonest shopkeeper क्योंकि टीयर वन में भी पूछा गया, पिछले साल टीयर टू में भी पूछा गया था और सी एच एस एल दो हज़ार इक्कीस के भी टीयर वन में पूछा गया था, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि किसी ना किसी शिफ्ट में या अगर एक शिफ्ट में एग्ज़ाम होता है तो उसमें ज़रूर एक क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस का dishonest shopkeeper पे होगा। तो इसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप सबको ऑल the best and.